हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका भाई, आपका दोस्त अजय। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूं gta san andreas game का definitive edition. अब दोस्तों मैं जानता हूं कि आप लोगों में से यही बात सुनकर कुछ लोग ये ज़रूर बोलेंगे कि भाई definitive edition तो अभी आया ही नहीं, तो तू कैसे कह सकता है कि तू लेके आया है। दोस्तों मैं जानता हूं कि आप लोग ऐसा ज़रूर सोचेंगे, तो इसलिए मैं आपको बता दूं कि definitive edition ऑफिशियली लॉन्च जब तक नहीं होगा तब तक ये तो है नहीं कि हम ऐसे ही बैठे रहें, तो कुछ ना कुछ तो हमें खेलना ही है और कुछ नया तो करना ही है। तो इसलिए मैंने सोचा कि जो definitive edition मैंने बनाया है तो उसी के बारे में मैं आपको एक वीडियो बना के दिखा दूं और बताऊं कि इसमें क्या-क्या नया आपको देखने को मिलेगा और आप भी अगर इस गेम को खेलना चाहें तो अपने फ़ोन में खेल पाएँ और definitive edition का मज़ा अपनी gta san andreas game के अंदर ही ले पाएँ। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि इस गेम के अंदर आपको क्या-क्या नई-नई तरह की चीज़ें देखने को मिलेंगी। तो दोस्तों इसमें तो ग्राफिक्स क्वालिटी पहले से भी ज़्यादा इम्प्रूव हो चुकी है और दूसरा आपको इसमें विजुअल इफेक्ट्स बहुत बढ़िया और कमाल के देखने को मिलेंगे। और तीसरा आपको इसमें जो, अ, gta 5 गेम के अंदर तीन कैरेक्टर होते हैं, स्टोरी लाइन के अंदर जो तीन मेन कैरेक्टर होते हैं उसके अंदर, अ, फ्रैंकलिन, माइकल और ट्रेवर, तो वो तीनों के तीनों कैरेक्टर भी आपको इस गेम के अंदर देखने को मिल जाएंगे। और उन तीनों में से आप किसी भी कैरेक्टर के साथ जब मर्जी अपनी इस गेम को खेल पाएंगे। और सबसे बढ़िया और लास्ट बात यह है कि इसमें आपको इन बिल्ट मतलब पहले से ही प्री इंस्टॉल्ड, अ, क्लियो चीट्स भी मिल जाएंगे। तो उन क्लियो चीट्स की हेल्प से आपके लिए इस गेम को खेलना बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार और आसान हो जाएगा। अब दोस्तों इतनी सारी चीज़ें जो मैं आपको इस गेम के अंदर प्रोवाइड करवाने वाला हूं, तो इसी बात पर अपने इस भाई की इस वीडियो को एक बार लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। तो अगर आप इस गेम को अपने फ़ोन में खेलना चाहते हैं तो मैं आपको बता दूं कि अगर आप पहले से ही अपने फ़ोन में gta san andreas game को खेलते हैं तो पहले आप उसको डिलीट कर दीजिए। जी हाँ दोस्तों, अगर आप नॉर्मल वाली खेलते होंगे तब भी आप डिलीट करिए। अगर आप किसी, अ, मॉडिड मतलब गेम को खेलते होंगे, gta san andreas game का कोई मॉडिफाइड वर्जन पहले से ही खेल रहे होंगे तो आप उसको भी डिलीट कर दीजिए। तो gta san andreas game की APK file, data file, OBB folder, आप जो भी आपके पास होगा उसको आप डिलीट कर दीजिए। अब मेरे भाई कुछ लोग ये ज़रूर बोलेंगे कि भाई OBB folder ही अगर हम डिलीट कर देंगे तो इस वाली गेम को कैसे खेलेंगे, हमें OBB file दोबारा से डाउनलोड करनी पड़ेगी तुम्हारी वाली। तो मैं आपको बता दूं कि भाई मेरी इस गेम को खेलने के लिए आपको OBB folder की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तो इसलिए आप अपनी वाली, अ, गेम को पहले डिलीट कर दीजिएगा। और उसके बाद आप, आपको जो मैं फाइल्स प्रोवाइड करवाऊंगा तो उसी को आप अपने फ़ोन में डाउनलोड करिएगा और उसी को आप अपने फ़ोन में इंस्टॉल करके खेलिएगा।
तो दोस्तों, मैं जो आपको फाइल्स प्रोवाइड करवाने वाला हूं तो उसमें सबसे पहले तो होगी एपीके फाइल। तो एपीके फाइल डाउनलोड करके आप अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लीजिएगा। और उसके बाद मेन जो सबसे बढ़िया और मेन फाइल है वो है डाटा फाइल। अभी दोस्तों ओबीबी फोल्डर तो मैंने आपको मना कर दिया कि ओबीबी फाइल मेरे पास नहीं है और ना ही इस गेम को खेलने के लिए वो ज़रूरी है। तो डाटा फोल्डर वाली फाइल जो होगी वो कैसे आपने डाउनलोड करनी है और कौन सी डाउनलोड करनी है और कैसे उसको एक्सट्रैक्ट करना है वो आप सुन लीजिए। तो दोस्तों, जो वैसे तो आपको पता ही होगा कि android फ़ोन्स के अंदर तीन तरह के जीपीयू आते हैं। एक होता है माली जीपीयू, एक होता है एड्रीनो जीपीयू और तीसरा होता है पावर वीआर जीपीयू। तो दोस्तों, अभी जो मैं आपको डाटा फोल्डर वाली फाइल प्रोवाइड करवा रहा हूं तो वो तीनों तरह के जीपीयू के लिए अलग अलग फाइल्स मैंने आपको प्रोवाइड करवाई हैं। अभी दोस्तों, जिसके फ़ोन में एड्रीनो वाला जीपीयू होगा तो वो एड्रीनो वाली फाइल डाउनलोड करना, अगर जिसके फ़ोन में माली वाला होगा तो माली वाली फाइल डाउनलोड करना, और अगर किसी के फ़ोन में पावर वीआर जीपीयू होगा तो वो पावर वीआर वाली फाइल डाउनलोड करना। अगर दोस्तों जीपीयू आपको नहीं पता तो उसको आप चेक करने के लिए गूगल प्ले स्टोर से अपने फ़ोन में एक ऐप इंस्टॉल करिएगा सीपीयू जेड नाम का। तो सीपीयू जेड ना आपको जब आप इंस्टॉल कर लेंगे उसको आप ओपन करिएगा। ओपन करने के बाद आपको उस ऐप के अंदर दिख जाएगा कि आपके फ़ोन के अंदर जो जीपीयू है वो कौन सा है, एड्रीनो है, माली है या फिर पावर वीआर है। तो उन तीनों में से जो भी आपके फ़ोन में जीपीयू होगा तो उसी हिसाब से आप गेम की जो डाटा फोल्डर वाली फाइल होगी उसको डाउनलोड करिएगा। एड्रीनो होगी, माली होगा या फिर पावर हो, पावर वीआर, जो भी आपके फ़ोन में होगा उसी हिसाब से करना, कोई दूसरी वाली आप मत करना, नहीं तो आपकी गेम जो है वो नहीं चलेगी। और दोस्तों अभी मैं आपको बता दूं कि फाइल को आपने कैसे और कहां पर एक्सट्रैक्ट करना है। तो दोस्तों फाइल को एक्सट्रैक्ट करने के लिए आपने गूगल प्ले स्टोर से जेड आर्चीवर ऐप अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। और जेड आर्चीवर ऐप को आप जब आप अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेंगे तो उसके बाद आपने उसे ओपन करना है और ओपन करने के बाद आपने उस उस ऐप को अपने फ़ोन की सारी परमिशंस अलाउ कर देनी है। और उसके बाद आपने जेड आर्चीवर ऐप के अंदर से ही अपने उसी फोल्डर में जाना है जिस फोल्डर में आपने अपनी वाली डाटा वाली जो डाटा फाइल होगी वो डाउनलोड करके रखी होगी। तो उस फोल्डर में जाने के बाद आपने उस फाइल के ऊपर क्लिक करना है और उसके बाद आपके सामने जो ऑप्शंस आएंगे तो उसमें से आपने फोर्थ वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो फोर्थ ऑप्शन पर आपको दिखेगा एक्सट्रैक्ट, तो आपने एक्सट्रैक्ट पर क्लिक करना है। याद रखिएगा दोस्तों कि ध्यान रखना कि एक्सट्रैक्ट हेयर आप मत करना, एक्सट्रैक्ट हेयर अगर आप कर देंगे तो आपके उसी फोल्डर के अंदर ही आपकी वो फाइल एक्सट्रैक्ट हो जाएगी। तो फोर्थ वाले नंबर पर जो ऑप्शन होगा एक्सट्रैक्ट वाला, तो आप उस एक्सट्रैक्ट वाले ऑप्शन पर ही क्लिक करना। और उसके बाद आपने अपनी डिवाइस स्टोरेज को ऊपर से सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद आपने अपने android वाले फोल्डर में जाना है अपनी डिवाइस स्टोरेज के अंदर।
डिवाइस स्टोरेज में जाना है, उसके बाद android वाले फोल्डर में जाना है। तो android फोल्डर के अंदर जाने के बाद आपको वहां पर एक डाटा फोल्डर देखने को मिलेगा, तो डाटा वाले फोल्डर में आपने जाना है और उसके बाद आपने वहीं पर ही अपनी इस फाइल को एक्सट्रैक्ट कर देना है। तो एक्सट्रैक्ट कैसे करना है, आपको जो राइट साइड में नीचे की ओर एक सर्कल दिख रहा होगा, आपने उस सर्कल पे क्लिक कर देना है और आपकी फाइल वहां पर एक्सट्रैक्ट हो जाएगी। और उसके बाद 100% कंप्लीट होने के बाद आप इस, इस गेम को अपने फ़ोन में ओपन करके खेल सकते हो। लेकिन दोस्तों एक और बात सुन लीजिए, अगर आपने अपने डाटा फोल्डर को पहले डिलीट नहीं किया होगा तो आप पहले उसे, उसे इस डाटा वाले फोल्डर के अंदर से डिलीट कर दीजिएगा, नहीं तो आपको बाद में गेम को खेलने में प्रॉब्लम हो सकती है। तो अगर आपके सामने ओवरराइट फाइल वाला ऑप्शन आए तो इसका मतलब यही होगा कि आपने जो पहले से ही pre installed G T A San Andreas game जो आप अपने फ़ोन में खेल रहे होगे तो उसी का जो फोल्डर होगा वो आपके फ़ोन में पहले से ही बना हुआ होगा। तो फाइल को एक्सट्रैक्ट करने से पहले आप उस फोल्डर को डिलीट कर दीजिएगा, कहाँ, किसको, अपने वाले फोल्डर को। उसके बाद ही डाटा फोल्डर के अंदर आप मेरी वाली फाइल एक्सट्रैक्ट कीजिएगा। तो समझ गए होंगे आप लोग। अगर फिर भी कुछ समझ में नहीं आया तो आप मुझे मेरे टेलीग्राम ग्रुप में आकर कुछ भी अपना सवाल पूछ सकते हो, क्योंकि दोस्तों अब मैं आगे जो आपको बताने वाला हूँ, वैसे आप लोगों में से काफ़ी सारे लोग ये ज़रूर जानना चाहते होंगे कि भाई फाइल्स तो तू बता ही रहा है कि ऐसे ऐसे करना है, वैसे वैसे करना है, लेकिन दोनों फाइल्स हमको मिलेंगी कहाँ से। तो दोस्तों वही मैं आपको अभी बताने वाला हूँ। वैसे जो मेरे पुराने सब्सक्राइबर हैं उनको तो पता ही होगा, क्योंकि हर बार मैं हर वीडियो में अपनी बोलता ही हूँ, लेकिन जिनको नहीं पता तो मैं उनको बता देता हूँ। तो दोस्तों जो लोग मेरे इस चैनल पर नए आए हैं और अगर आप मेरी पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो पहले तो आप मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को दबा के ऑल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर दीजिएगा, ताकि आपको अपने भाई की आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन जल्द से जल्द और सबसे पहले मिल जाए। और दोस्तों आप कोई भी फाइल चाहते हैं मुझसे तो आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन ज़रूर कर लेना, और जो कुछ भी आप मुझसे पूछना चाहते हैं, जो कुछ भी आप मुझसे मांगना चाहते हैं, मेरे टेलीग्राम ग्रुप के अंदर आकर आप मुझसे मांग लेना। क्योंकि अगर आप यूट्यूब पर मुझसे बार-बार सवाल पूछेंगे और कुछ भी मांगेंगे तो मैं आपकी जो रिक्वेस्ट होंगी वो यूट्यूब पर तो पूरी नहीं कर पाऊंगा। तो जो कुछ भी आपको चाहिए, जो कुछ भी आपको सवाल होगा आपके मन में, आप मुझसे टेलीग्राम ग्रुप में आकर अपना सवाल पूछ लीजिए। तो टेलीग्राम ग्रुप को आप मेरे ज़रूर ज्वाइन कर लेना और वहाँ पर आकर मुझे मैसेज करना, तो आपके मैसेज को पढ़ के मैं आपको रिप्लाई ज़रूर कर दूंगा। तो दोस्तों अभी दोनों फाइल्स के साथ आपने क्या-क्या करना है वो भी मैंने आपको बता दिया, और गेम को कैसे आपने खेलना है वो भी मैंने आपको बता दिया। तो दोस्तों इसके बाद आप बड़े ही आराम से इस definitive edition का मज़ा अपने फ़ोन में ले पाएंगे और इस गेम को अपने फ़ोन में बड़े ही आराम से खेल पाएंगे। तो दोस्तों अगर आपको अपने भाई की ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना, वीडियो को शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को दबा के ऑल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर देना, ताकि आपको अपने भाई की आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन जल्द से जल्द और सबसे पहले मिल जाए। धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए। मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।